नमस्कार, स्वागत है आपका फाउंडर इंडिया की इस खास पेशकश आरटीआई लेंस में। ये एक ऐसा लेंस है जिसके थ्रू हम देखने की कोशिश करते हैं उन आंकड़ों को, उन जानकारियों को जो आरटीआई के माध्यम से बाहर आती हैं और जिनसे हमें पता चलता है कि हमारी सरकार कितनी सक्रिय या निष्क्रिय है, कितनी पावरफुल है, कितनी मजबूत है, कितनी इफ़ेक्टिव है, कितना काम अच्छे तरीके से कर रही है जनता के लिए और क्या नहीं कर पा रही है, या कहाँ सिस्टम किसी और रास्ते से घूम करके जा रहा है और चीज़ें कहीं अपने ट्रैक पे नहीं है, जैसी होनी चाहिए व्यवस्था वैसी नहीं है। और इन चीज़ों की जब हम बात कर रहे हैं आरटीआई लेंस पे, तो आरटीआई के एक बड़े एक्टिविस्ट हरिंदर ढींगरा जी हमारे साथ में हैं। बहुत बहुत स्वागत है ढींगरा जी हमारे
नमस्कार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मैं आभारी हूँ आपका कि आपने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है जिससे हम अपनी बात को जन जन तक पहुँचा रहे हैं। ये जनहित की बातें जन जन तक आपके उससे सौजन्य से पहुँच रही हैं, इसलिए आपका आभार।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आप ये जानकारियाँ हमारे साथ में साझा कर रहे हैं और इनके माध्यम से हम आगे उन चीज़ों को और खुलासा और आम जनता तक इस जानकारी को पहुंचा पा रहे हैं।
Thank you.
और आज जिस विषय को हम बात करने जा रहे हैं जिस पे, वो है प्राइवेट हॉस्पिटल्स।
जी।
प्राइवेट हॉस्पिटल जहाँ तक मेरी जानकारी है, शायद हरियाणा के अंदर में ये वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं जिनको कि ज़मीनें सरकार ने दी कि उस पर वो प्राइवेट अस्पताल बनाएं।
जी। जी जी।
और उसमें उस जब ज़मीन दी गई थी, बहुत सस्ते में शायद दी गई थी, बहुत आधे से भी कम दामों में या चौथाई टाइप के दामों में।
जी, जी, जी।
और उसमें कुछ ऐसे नियम थे, कुछ ऐसे क्लॉज डाले गए थे। सरकार ने कहा था कि जब आप ये अस्पताल बनाएंगे तो उसमें गरीबों को, आम जनता को ये ये सुविधाएं मिलनी चाहिए, या वहाँ के लोकल लोगों को जिनकी ज़मीनें हैं या जिनका शहर, जो शहर के वासी हैं, उनको कुछ खास सुविधाएं मिलनी चाहिए।
जी।
हरियाणा में शायद गिनती के पाँच या छः टोटल ऐसे अस्पताल होंगे जिनको ज़मीनें लीज पे सरकार ने दी हैं।
बिल्कुल।
और उसमें से गुड़गांव में तीन बड़े अस्पताल हैं।
जी।
और एक तो उसमें बहुत बड़ा अस्पताल है जो कि सारी दुनिया में जाना जाता है और कहा जाता है कि जिस चीज़ का कहीं इलाज नहीं हो हिंदुस्तान में, कम से कम शायद एम्स से भी ऊपर उसको कभी कई बार गिना जाता है, जिसको हम मेदांता या मेडिसिटी के नाम से जानते हैं, मेडिसिटी मेदांता के नाम से जानते हैं।
जी, जी। मेडिसिटी मेदांता,
दो और अस्पताल हैं जो आप नाम ले रहे थे, आर्टेमिस और फोर्टिस। इनको कितनी कितनी ज़मीनें दी गई थी?
देखिए, मेडिसिटी मेदांता को 43 एकड़्स और आर्टेमिस को साढ़े आठ एकड़ और फोर्टिस को साढ़े ग्यारह एकड़। इनको लगभग एक करोड़ सैंतालीस लाख से लेके एक करोड़ पैंसठ लाख के बीच में ज़मीनें दी गई। एक एकड़ का रेट बता रहा हूँ आपको, यानी जो कि चार हज़ार के आसपास पड़ता है।
हाँ, प्रति एकड़ एक डेढ़ करोड़ रुपए, पौने दो करोड़ रुपए के
जी जी जी, पाँच में, आठ में और सात में और आठ में और नौ में, दो हज़ार पाँच, आठ, नौ में ये जो ज़मीनें हैं जी, ये कमर्शियल चीज़ें थी। मेडिसिटी के केस में तो बारह एकड़ रेजिडेंशियल बनाने के अलाउ किया गया है, बाकी में कमर्शियल अलाउ किया गया, ऑफिस अलाउ किया गया।
हम्म।
ये चार हज़ार रुपये से गज से नीचे पड़ रहा है। और आपको हैरानगी होगी, तब का सर्कुलर रेट नौ हज़ार नौ सौ कुछ रुपये था, मतलब मानिए दस हज़ार मोटा मोटा, तो इनको छः हज़ार रुपये पर गज पे वो दिया गया था। अब तैंतालीस into four thousand into six thousand comes to around डेढ़ सौ करोड़ रुपए का इनको उस टाइम बेनिफिट दिया गया था। ये अस्पताल ही बना है मेरे ख्याल पाँच छः सौ में, तैंतीस परसेंट सब्सिडी स्टेट गवर्नमेंट की थी मेडिसिटी के बारे में। सेम इज़ द केस वो बाकियों का भी यही।
तो साधारण शब्दों में कहें तो आप ये कह रहे हैं कि करीब एक तिहाई कीमत सरकार ने सब्सिडाइज करी थी या अपने पास से बेयर करी थी, जो ये अस्पताल बना इसका एक तिहाई हिस्सा तो सरकार का हुआ।
जी जी बिल्कुल जी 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 बिल्कुल।
और उसमें जो क्लॉजेस थे वो क्या थे कि आम जनता के लिए क्या चीज़ें?
सबसे प्राइम क्लॉज था ये कि मेडिसिटी में तो ये खास क्लॉज था जी सत्ताईस नंबर पे, अगर इसकी आप कंसेशन एग्रीमेंट देखें, वो कहता है कि पाँच परसेंट आप फ्री बेड देंगे फंक्शनल बेड से।
हम्म।
अब इनके फंक्शन, इनके टोटल है एक हज़ार अठावन बेड, पाँच परसेंट के आसपास हो जाता है तिरपन चौवन बेड। चौवन बेड इनको हमेशा फ्री देने हैं BPL patient को, बीपीएल मेडिसिटी में
मेदांत मेडिसिटी में पचास से ऊपर बेड्स हमेशा free for BPL
free BPL patients. और यहाँ बीपीएल के डेफिनेशन में आपको माध्यम से बताना चाहूँगा सबको, एक लाख से नीचे जो कमाता है वो बीपीएल में आता था, शायद अब इसको बढ़ा के एक चौवालीस कर दिया गया है सालाना।
सालाना।
तो आठ हज़ार या बारह हज़ार रुपये, अब बारह हज़ार पहले आठ हज़ार था। अगर आपकी कमाई इतनी है, इसमें कोई बीपीएल कार्ड की ज़रूरत नहीं है, इसमें कोई राशन कार्ड की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक एफिडेविट भी दे दें कि हमारी कमाई इतनी है तो ये मान्य होगा, ऐसा सरकार का सर्कुलर है। इसमें अगर आप आते हैं उसमें तो आपको सब कुछ फ्री देना होगा।
ठीक, तो पचास पचपन बेड मेडिसिटी में फ्री होंगे इस सेक्शन के लिए, बाकी दोनों अस्पतालों में?
इस बात को जी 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 बाकी दोनों अस्पतालों में भी जी उसमें दूसरी कंडीशन है, उसमें ये कहते हैं कि आप जो 20 परसेंट फंक्शनल बेड हैं उस पर 70 परसेंट ऑफ करेंगे, सिर्फ 30 परसेंट लेंगे।
हम्म।
अगर मान लीजिए आपके पास बेड है फंक्शनल तो 50 बेड आपको आर्टेमिस को और बावन बेड उनको फोर्टिस को देने होंगे,
जो कि केवल तीस परसेंट ही वो चार्ज करेंगे, सत्तर परसेंट का उस पर डिस्काउंट होगा।
तीस परसेंट ही आप लेंगे उसमें जी। तीस परसेंट में कमरा रेंट आ जाएगा, तीस परसेंट में दवाइयाँ आ जाएंगी, तीस परसेंट में डायग्नोस्टिक सर्विसेज आ जाएंगी और मरीज का खाना भी आ जाएगा।
ठीक है, ठीक है,
दिल्ली हाई कोर्ट एक जजमेंट में कहता है कि फ्री मीन्स कंज्यूमेबल्स, मेडिसिन और जो उसका अटेंडेंट है उसका खाना, ये सब फ्री होना चाहिए। और अगर ये तीस परसेंट वाले में आना तो उसका तीस परसेंट ही देना है, सत्तर परसेंट ऑफ होगा।
ठीक है। तो ये इतना एक क्लॉज था जिसके हिसाब से ये अस्पताल चल रहे होने चाहिए थे।
जी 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 जी।
फिर आपको ये पता चला या आपकी जानकारी में आया कि इसमें ये सुविधाएं नहीं मिल रही हैं, जो कि बहुत ही एक कॉमन जानकारी भी है या मान के भी हम चलते हैं कि कहाँ हमें नहीं कभी भी दिखाई देता इन बड़े-बड़े चमचमाते फाइव स्टार अस्पतालों में कि कोई गरीब आदमी इलाज करा रहा हो या करा सके, उस जो अफोर्ड नहीं कर सकता।
जी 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 जी
तो फिर आपने जब आरटीआई के माध्यम से ये जानकारी निकाली तो क्या निकल के आया उसमें?
बड़े चौंकाने वाली थी जी। आपको हैरानी क्योंकि एक परसेंट लोग भी इसमें नहीं ले पा रहे थे। जब हमने कारण जानना चाहा, हमने नहीं, पूरी सिविल सोसाइटी ने, रिटायर्ड आईएएस भी थे, सिविल जजेस भी रिटायर्ड थे, एक हाई कोर्ट जज भी थे, एक एक्स लोकपाल भी थे, हम सब लोग गए जानने के लिए क्यों नहीं हो रहा। तो जिस गरीब से बात करते थे वो कहता था जी वहाँ डायग्नोस्टिक के लिए भेज देते हैं, तीन हज़ार की करा लाओ, चार हज़ार की कोई जाँच करवाओ, जबकि उन्हीं का आउटसोर्स किया होता था। इस वजह से वो भाग जाते थे।
तो वो जांच, वो डायग्नोस्टिक्स, वो तो उसी कैंपस में उसी ज़मीन पे है जो कि सरकार ने
जी, उन्हीं के दिए हुए हैं, उन्हीं ने आउटसोर्स किए हैं, उन्हीं के ही बंदे हैं, सब कुछ हॉस्पिटल का ही मैनेज्ड है।
वो केवल एक एक्स्ट्रा बिलिंग के लिए जो कि उस अस्पताल के नाम पे बिल ना हो करके।
बस बस बस, ताकि इस, इससे बाहर निकलने के लिए, सिर्फ बीपीएल पेशेंट्स के लिए।
हम्म।
बाकी तो आप देखिए बिल सारा कॉमन है उनका, सिर्फ इसी में तो बिल अलग काट रहे हैं। एक तरीका ढूंढा उन्होंने किसी तरह इनको बचाने, इसलिए गरीब, जो गरीब आठ हज़ार या बारह हज़ार कमाता है वो दस बारह हज़ार रुपये डायग्नोस्टिक मतलब जांच करवाने में दे देगा तो फिर क्या करेगा, वो तो फिर झोला छाप के पास ही जाएगा। हमने फिर उसको आरटीआई में लगाए, हमने कंप्लेंट्स करी, इन्होंने उसको रेजिस्ट किया, ये हाई कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट ने कहा नहीं आपको वहाँ पर बोर्ड्स लगाने होंगे कि इतने परसेंट फ्री है, इतने परसेंट वो है। फिर उन्होंने हम ज़बरदस्ती बोर्ड लगवाए इनके साथ, वहाँ बोर्ड लगाए तो जहाँ जो मरीज है उसको डिस्करेज करते हैं कि तेरी बीमारी तो छोटी है, तू कहाँ फंस रहा है। तो इनकी कोशिश ये थी कि ये कहीं ना दे पाएँ, असली ये ये इशू था इनका।
उसके बाद आपने कुछ विशेष काउंटर्स भी खुलवाए इन अस्पतालों में, जैसा आप बताते हैं।
जी जी, काउंटर्स खुलवाए, वहाँ पर लिखवाया गया कि यहाँ पर फ्री है, बीपीएल पेशेंट को फ्री है। फिर इन्होंने एक नया शुरू कर दिया कि आउटसाइड हरियाणा को नहीं देंगे हम। फिर हमने इनको बताया बीपीएल बीपीएल होता है, हरियाणा क्या, राजस्थान क्या और जयपुर क्या और वो क्या। उसके बाद इन्होंने कुछ लिए, लेकिन टोटल जो हमारे पास आंकड़े आए हैं आरटीआई में, उसमें एक परसेंट किसी भी अस्पताल में ऊपर नहीं हो पाया। डिस्पाइट our हमारी जितनी कोशिशें होने के बावजूद भी वो एक परसेंट से नहीं बढ़ पाया, क्योंकि पेशेंट को डरा देते हैं। पहली बात तो हमारा गांव का पेशेंट जाने से डरता है, दूसरा उसको डायग्नोस्टिक सर्विसेज की तरफ भेज देते हैं, तीसरा अगर वो हो जाता है तो कहते हैं तेरी छोटी सी बीमारी है, तू क्यों तंग हो रहा है, यहाँ बड़ी हो जाएगी।
ढींगरा जी, इसी तरीके की व्यवस्था और इससे कहीं ज़्यादा बड़े पैमाने पर हमने देखा है कि दिल्ली में थी। दिल्ली में तो बहुत बड़े अस्पताल बहुत ज़्यादा गिनती में, संख्या में दिए गए, इसी ज़मीनें दी गई और वहाँ पे इसी तरीके के ब्रांड्स और इससे और बड़े ब्रांड्स उन्होंने वहाँ पे अस्पताल खोले हैं और वहाँ पे भी इसी तरीके की बीपीएल के लिए सुविधा
जी जी जी, वहाँ भी ऐसा ही हो रहा था जी। वहाँ एक सज्जन है मिस्टर अग्रवाल, उन्होंने बहुत मेहनत करी इस पर, मिस्टर अशोक अग्रवाल, उन्होंने बहुत मेहनत करी, वो हाई कोर्ट गए, उन्होंने इसको फॉलो किया, वो उसमें शायद मेंबर भी बने हाई कोर्ट की कमेटी ने।
अशोक अग्रवाल जी की बात करें।
हाई कोर्ट ने एक बड़ा ऐतिहासिक फैसला दिया इसमें, डबल बेंच ने। उन्होंने कहा कि जितने बेड्स हैं, अगर आपको बी पी एल पेशेंट नहीं मिल रहे तो कोई बात नहीं, हम मानते नहीं मिल रहे, उस बेड्स को ऑडिट कराया जाए चार्टर्ड अकाउंटेंट से, एक ग्रुप बनाया चार्टर्ड अकाउंटेंट का, स्पेशलाइज चार्टर्ड अकाउंटेंट्स लिए हाई कोर्ट ने, कि जांच कीजिए कि कितने कमरे कितने के बैलेंस शीटों में कब कब कितने कितने में दिए गए, जितने पैसे इन रिजर्व बेडों को दिए गए उतने पैसे un-warranted Profit का नाम दिया उन्होंने।
Un-warranted Profit जो है गवर्नमेंट ट्रेजरी में जमा होने का, और आपको बहुत आश्चर्य होगा 700 करोड़ निकला 2015-16 में, 700 करोड़ तीन चार साल का।
तो आप ये कह रहे हैं कि कोर्ट ने ये आदेश दिया कि कितने टोटल बेड्स हैं उनमें से अगर बीपीएल वाले पेशेंट्स नहीं आए, जो इकोनॉमिक सेगमेंट के लोग नहीं आए हैं अस्पताल में इलाज कराने, तो लेकिन आप इन अस्पतालों ने उन उन बेड्स पे दूसरे लोगों को जगह दी और इनका इलाज किया और उनसे पूरा पूरा बिल लिया, तो कोर्ट ने कहा कि ये जब आपने लिया है और इसको ऑडिट करने के बाद में तो ये इतने पैसे आपने वसूले हैं लोगों से और ये un-warranted Profit है, जिसका कि मतलब होता है कि आप इसके, आपको ये आप, आप, आपका नहीं है, वाजिब नहीं है, और ये आपको सरकार को वापस जमा कर देना चाहिए।
जी जी जी, ये अनवारंटेड है। जी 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 जी
700 करोड़ रुपए से ऊपर वो राशि निकली।
दिल्ली में निकला। हमने उसी कोर्ट का हवाला दिया, अग्रवाल जी से इंस्पायर्ड हुए, हमने यहाँ पर आरटीआई लगाकर हमने निकाला तो 2016 6 दिसंबर को ये बना 135 करोड़, तीनों अलग अलग में। सबसे ज़्यादा मेडिसिटी में था, फिर आर्टेमिस में था, फिर फोर्टिस में था। हमने ये इसका ज्ञापन एक कैंडल लाइट निकाला सिविल सोसाइटी ने, जिसमें अगेन वही आईएएस ऑफिसर्स, वही लोकपाल, वही हाई कोर्ट जजेस, सेशन, करीब हज़ार लोग कैंडल लाइट लेके गए और हमने मेदांता के सामने खड़े हुए कि un-warranted Profit गवर्नमेंट को दे दीजिए, गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं है कम से।
ये आप वो 6 दिसंबर 2016 वाले कैंडल लाइट मार्च की कह रहे हैं?
जी जी जी, उसी दिन गए, उसी दिन का था प्रॉफिट। फिर हमने ये सीएम साहब को ज्ञापन दिया, हमने डीसी को, माननीय श्रीमान डीसी को दिया, हमने ये अनिल विज को दिया, उन्होंने कहा हम इसको कराएंगे, हमने हुडा के चीफ एडमिनिस्ट्रेटर को दिया। आप विश्वास नहीं करेंगे, हम इसको तीन ढाई साल से फॉलो कर रहे हैं, वो उसको लिख रहा है, वो उसको लिख रहा है, वो इसको लिख रहा है, कर कोई कुछ भी नहीं रहा। और इस तीन साल में एक पैंतीस करोड़ का अब दो सौ करोड़ हो चुका है। अब देखिए दो सौ करोड़ रुपए हमने इन तीन अस्पतालों से लेना है, हम नहीं ले रहे हैं। अगर वो ले लेते तो हमारे एक आधा हॉस्पिटल बन जाता है यहाँ पर गुड़गांव में, और मगर हम कोई कोशिश ही नहीं कर रहे, बल्कि जो हॉस्पिटल है वो पहले ही आधे से ज़्यादा टूटा पड़ा है।
और ये एक और पैटर्न है जो हम लोग हर उसमें देख रहे हैं किसी भी प्रोजेक्ट्स में कि जो दूसरों से बकाया है, जो अलग-अलग कुछ ऐसी कंपनीज या कुछ ऐसे लॉबीज़ हैं उनसे कुछ बकाया है, वो सरकार नहीं वसूलती है और नई चीज़ें भी अपने पास से भी नहीं कर पाती, क्योंकि अल्टीमेटली तो बजट के कंस्ट्रेंट्स तो हैं कि पैसे कहाँ से आएंगे, तो वो पैसे जो आकर के जिससे कि चीज़ें करी जा सकती थी वो नहीं होता है।
जी जी नहीं, नहीं करती जी। जी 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 हम्म।
लेकिन फिर भी ये सरकार सबसे ईमानदार है।
इस सरकार ने चार साल में आरटीआई का जवाब है, हालांकि वो जवाब देने वाले को सस्पेंड कर दिया गया, बाद में उसको रीइंस्टेट करना पड़ा। उसने लिख के दिया कि चार साल में एक अस्पताल नहीं खुला है। ये वो सरकार है जो चार साल में एक अस्पताल नहीं खोल सकती, मगर इन तीन अस्पतालों से डेढ़ सौ दो सौ करोड़ रुपया नहीं ले पा रही, क्योंकि इनको फेवर करना चाहती है। अगर डेढ़ दो सौ करोड़ दिल्ली गवर्नमेंट ले सकती है, जो कि पूरी आधी गवर्नमेंट है, मैं तो पूरी गवर्नमेंट मानता ही नहीं उनको, ये तो पूरी गवर्नमेंट है, ये क्यों नहीं पैसे ले रहे उनसे?
तो आप ये कह रहे हैं कि ना तो ये वसूली हुई जो कि लेना था इन अस्पतालों से, और ना ही नए अस्पताल खोले इस सरकार ने पिछले पाँच सालों में।
ना जी जी नहीं नहीं नहीं, चार सालों में जी, अब उसकी लास्ट ईयर की नहीं है हमारे पास, 2018 तक चार कोई एक भी नहीं खुला।
कोई सरकार जब 2018 में आपके आरटीआई का जवाब मिला था तो उसमें ये बताया गया था कि सरकार ने
टोटल इकसठ अस्पताल थे 2014 में, आज भी इकसठ है, ये लिख के दिया।
उन अस्पतालों में कोई एक्सपेंशन हुआ होगा, कुछ बड़े हों,
नहीं, वो हमने पूछा कि कितना पैसा लगाया आपने, तो उन्होंने कहा हमारा अभी बजट ले रहे हैं, हम लगाएंगे, लगाया कुछ।
कितने नए लोगों को नौकरी मिली, कितने बड़े
साहब आओ, ये भी बहुत चौंकाने वाला स्टैटिस्टिक है। यहाँ हमने गुड़गांव में जाना, एक ही एग्जांपल लेके, गुड़गांव के हॉस्पिटल में 2014 में जितने एम्प्लॉई थे उतने ही आज हैं, और जो इंडोर पेशेंट आए हैं वो ढाई गुना हो गए हैं
तो मरीज़ ढाई गुना बढ़ चुके हैं और उनको एम्प्लॉय स्टाफ उतना ही है।
और एम्प्लॉई उतने ही हैं, बिल्कुल सेम उतने हैं। कुछ रिटायर हुए हैं तो उनमें से कुछ ट्रांसफर होके आए हैं, बस एक आदमी नहीं बढ़ा है, ढाई गुना पेशेंट बढ़े हैं। हालत अस्पताल की खस्ता है, आप को हैरानगी होगी, बहुत सारी चीज़ें वहाँ यूज़ नहीं हो पा रही हैं। इंसिनरेटर होता है जो ये जलाता है, वो उसके पास हम, हमने खरीद दिया आठ करोड़ का, हमारे पास ऑपरेटर नहीं है।
उसके लिए तो नए लोगों को भर्ती करना होगा, वो
पाँच पाँच साल से पड़ा जी वो, अब उसको बेचने की तैयारी हो रही है कि पाँच साल से चला नहीं, अब बेच देते। ये सरकारी काम का है।
खरीद के रखा और उसको जब वो
पर हम ऑपरेटर नहीं कर पाए क्योंकि वो इसलिए चाहिए कि बायोमेडिकल वेस्टेज की एक रिक्वायरमेंट है उसको ख़त्म करने के लिए, वो नहीं आया, अब वो बेचने की तैयारी हो क्योंकि अब चला नहीं, वो ख़राब हो गया और वारंटी से बाहर हो गया, अब उसको बेचने की तैयारी। ध्यान हम देंगे नहीं, सरकारी अस्पतालों को हम छेड़ेंगे नहीं, बाहर दुनिया चाहे मरीज जो है गरीब मरीज वो पिसता जा रहा है जी, बड़ों को तो फिर भी अफोर्ड कर लेते हैं, गरीब कहाँ जाए, छोला जा आपके पास।
बड़ा ज्वलंत मुद्दा है एक वो वाली सेक्टर की और उस मुद्दे की बात हो रही है जहाँ पे एक गरीब आदमी जब इलाज कराने जाता है, जो कि जिसका कि कोई अल्टरनेट नहीं होता, ये लग्जरी नहीं हो सकता, ये कंफर्ट नहीं हो सकता, ये मजबूरी होती है उसकी जब वो अस्पताल जाता है इलाज कराने, और उस समय सरकार उसके पीछे अगर नहीं खड़ी है। यहाँ पे एक शायद हम लोग एक अच्छा उदाहरण दिल्ली सरकार का ले सकते हैं।
जी।
दिल्ली सरकार ने क्योंकि इस विषय पे बहुत अच्छा काम किया है और
दिल्ली मोहल्ला क्लिनिक निकाले हैं उन्होंने, दवाइयाँ अवेलेबल कराई हैं, हमारे दवाई अवेलेबल नहीं है। उन्होंने अच्छा काम किया, किसी का किसी से पॉलिटिकल डिफरेंसेस हो, पर जो काम अच्छा उसको हाँ
पार्टी और उस लाइनों से अलग हट करके बहुत पड़ोस में है, बहुत पास में एक उदाहरण है, उसी उसमें एनसीआर सर्कल में ही है।
जी। जी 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 जी
हमारे मुख्यमंत्री क्यों उस सरकार से नहीं सीख ले करके और इस प्रदेश में
हम्म, हाँ, बड़े आश्चर्य की बात है, ये तो बड़ा सिंपल सा तरीका है। अगर ये मोहल्ला क्लिनिक भी खोले जा सकते हैं, अस्पताल जो है उनको इनसे किया जा सकता है। अगर दिल्ली गवर्नमेंट 700 करोड़ के 25 परसेंट पचास परसेंट जमा करवा सकती है दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश पे, क्यों नहीं हम हाई कोर्ट जा सकते? हमारा भी पास भी हाई कोर्ट है, हमारे पास भी वही कानून है, हमारी भी वही रिक्वायरमेंट है। इच्छा शक्ति की कमी।
इच्छा शक्ति की कमी बहुत बड़ी बात है कि जब हम फिर से इलेक्शंस होने वाले हैं हरियाणा में और एक नई सरकार बनने की तैयारी है, क्या हुआ पिछले पाँच सालों में? क्यों एक भी नया अस्पताल नहीं खुला? क्यों एक भी स्टाफ बढ़ाया नहीं गया पुराने अस्पतालों में? क्यों प्राइवेट अस्पतालों से उनसे जो लेना बनता है वो एक जो वसूली होनी चाहिए जो वैलिड है वो नहीं होती है? सवालों के जवाब ढूंढने पड़ेंगे, सरकार से पूछना होगा। जब वोट वो बटन दबाने आप जाएँ ना, तो उससे पहले सरकार से एक बार उन नुमाइंदों से पूछिएगा कि ये क्या है, क्या है हमारे लिए। जब हम मेडिकल ज़रूरतें हमारी होती हैं तब हमारे साथ सरकार क्यों नहीं होती। बहुत बहुत शुक्रिया ढींगरा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।